नमस्कार, आयुष्मान भव में आपका बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है आप सबको। आपके जन्मदिन का बहुत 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 मुबारकबाद, शुभकामनाएं, बधाइयां, कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड सेलिब्रेशंस हर भाषा में बोलती है। आप सब पूरी तरह से स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मजबूत रहें और खूब आगे बढ़ें, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। दो राय नहीं, आज का दिन स्पेशल दिन है। आज दिनांक 22 जनवरी है। आज आपका अवतरण दिवस है, पृथ्वी पर आगमन दिवस है। पढ़ाई से लेकर के बिजनेस तक और सारी चीजें एक साथ यही मिल जाती हैं पूरे साल का, टेंटेबली महीनेवार। सबसे पहले आइए बताते हैं आपकी शिक्षा के विषय में। पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। शिक्षा क्षेत्र में जो मुसीबतें थीं वो दूर हो रही हैं। जनवरी, मार्च, जुलाई, नवंबर, ये इतने महीने आपके लिए जैसे चमत्कार से कम नहीं होंगे। अपने आप चीजें मैनेज होती रहेंगी, जैसे आप एक्स्ट्रा पढ़ाई करने लगेंगे। लेकिन बिजनेस की स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। व्यापार थोड़ा सा दिक्कत करेगा, बिजनेस में पैसा फंस सकता है। मार्च में लोन आदि की नौबत आएगी। जुलाई अगस्त में कुछ कोर्ट कचहरी में उलझेंगे। अग्नि से खतरा मई जून में संभव है। सितंबर अक्टूबर में विदेश से व्यापार के लिए विचार कर सकते हैं। नवंबर और दिसंबर महीना रुके धन की प्राप्ति का होगा। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में बाधाएं तो दूर कर ले जाएंगे, लेकिन कुछ बाधा ऐसी भी आ सकती है जो आप पर ही कुछ आरोप प्रत्यारोप कर दे। जैसे कोई जिम्मेदारी दिया गया हो, आपने बेस्ट करने की कोशिश किया लेकिन बॉस नाराज हो जाए, तो ऐसे में कुछ आरोप प्रत्यारोप चलेगा आपके साथ मार्च, जून, अगस्त। इसके आगे पीछे में कहीं विदेश में आदि प्रयास करेंगे कि कहीं जाकर के आप नौकरी दूसरी पकड़ लें, तो उसके लिए समय आगे पीछे संभव है। बेस्ट तो खैर नवंबर दिसंबर रहेगा ही। हो सकता है कि गवर्नमेंट सेक्टर में आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांस बन जाए। जून मई दोनों महीने में एकदम से आपके हाथ में ट्रांसफर लेटर आ सकता है।
आपके साथ परिस्थितियों को भी आप मैनेज करके चलेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए जमीन जायदाद में निवेश के लिए मई और जुलाई का महीना बहुत उपयुक्त रहेगा। जो गवर्नमेंट सेक्टर में है, वाहन चेंज करने के लिए सितंबर अक्टूबर का महीना तो पूछिए कि चल के आया है। मकान के सुख के संकेत मिल रहे हैं। कहीं जमीन में निवेश करने के लिए फिर अक्टूबर नवंबर आपके लिए शुभ रहेगा। बच्चों की शादी आदि करना चाहते होंगे तो फरवरी और मार्च सकारात्मक है। बस इतना मान करके चलिए। दाम्पत्य जीवन के लिए जनवरी महीना जो कुछ दिन बचे हैं, सात आठ दिन, उसका थोड़ा सा कष्ट है। फरवरी से फिर सब कुछ सामान्य होने लग जाएगा। बीस बाईस फरवरी के बीच में तनाव की स्थिति बढ़ सकती है। अकल्पनीय कष्ट मिल सकता है। सेपरेशन की नौबत मई जुलाई, अगस्त से पैचअप की संभावना बन सकती है। किसी छोटी लड़की को अपने दाम्पत्य जीवन में इन्वॉल्व करके रिश्ते को मधुर करने की कोशिश कर सकते हैं। कुछ ऊंचाई तो स्वतः छुएंगे आप, ये आपके लिए सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन में दिसंबर में एक नई शुरुआत, संतान सुख की प्राप्ति और रिश्ते में मधुरता कंफर्म मानिए 2020 दिसंबर में। लव लाइफ जनवरी फरवरी जो बचे हैं इसमें तो टकराव होगा, ईगो क्लैश होगा। आज धनु राशि का चंद्रमा कुछ मानसिक कष्ट लेकर के आएगा। इस पूरे वर्ष ब्रेकअप वाले जो महीने हैं, अप्रैल है, अगस्त है और नवंबर है। अप्रैल, अगस्त, नवंबर, इसके आगे पीछे विवाह की भी स्थिति आएगी और रिश्ते में प्यार भी रहेगा। नए प्रपोजल अक्टूबर नवंबर में संभव है। दिनांक 22 जनवरी को पैदा हुए लोगों के लिए स्वास्थ्य के मामले में पूरा वर्ष अच्छा है। उत्तम स्वास्थ्य के स्वामी रहेंगे। हड्डियों की दिक्कत और लीवर किडनी से संबंधित पेशेंट्स को विशेष केयर की आवश्यकता रहेगी। जो बच्चे हैं 22 जनवरी को पैदा हुए, उनके लिए कुछ सर्जरी आदि की भी नौबत दिखाई देती है। फरवरी अप्रैल सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए, अब मैं आपको एक प्रयोग बताता हूं। हल्दी और केसर जल में डाल करके नहाना है रेगुलर।
बारहों महीना, और तीन लोगों को भोजन करा दीजिएगा। आज जिनकी शादी की सालगिरह है, तीन जरूरतमंदों को फल और पानी पति पत्नी मिलकर के दान करें। पानी नहीं लिखा है लेकिन आप लिख लीजिएगा। और किसी कन्या की शादी में पति पत्नी मिलकर कुछ धन या सामान से मदद कर दें, बस। तो बस बधाई। मुलाकात करने के लिए आज से लेकर 26 तक गाजियाबाद में, 27 28 लखनऊ, 1 2 3 फरवरी Calcutta. Thank you so much, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।